दोस्तों, आप देख रहे हैं devendra saini youtube channel, जो कि आपको बताता रहता है pacl का पैसा कैसे मिलेगा, कैसे आप ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। अगर आपका बॉन्ड बच्चे के नाम से है, पैसा कैसे मिलेगा। जैसा कि सेबी के कस्टमर केयर से पता किया है हमने कॉल लगा के, तो उन्होंने बताया अगर बच्चा 18 साल से कम है, उसका पैन कार्ड नहीं है और ना ही बैंक खाता है, तो आप क्या कर पाएंगे, आवेदन नहीं होगा बच्चे के नाम का अभी। जी हाँ, जो pacl के पैसे के लिए आवेदन हो रहा है, अगर आपके बच्चे के नाम से है तो वह आवेदन ऑनलाइन नहीं सबमिट होगा बच्चे का नाम का अभी, और अभी उसका पैसा नहीं मिल पाएगा। समिति इसके लिए विचार विमर्श कर रही है, क्योंकि नॉमिनी में उसके पिता का नाम डला है या किसी का भी नाम डला है तो उसका आवेदन अभी नहीं हो पाएगा। अब आता है हमारा दूसरा सवाल, जी हाँ, कि pacl का पैसा कैसे मिले। जी हाँ, जैसा कि आप देख रहे हैं pacl का पैसा कैसे मिले। अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें और शेयर ज़रूर करें, ताकि pacl के निवेशक जो बे मारे मारे परेशान हो रहे हैं, साइबर कैफ़े को चक्कर लगा रहे हैं, उनका फार्म अपलोड नहीं कर रहे हैं साइबर कैफ़े वाले, कारण है कि साइट पे लोड बहुत ज़्यादा है और वह सही तरह काम नहीं कर पाती है, जल्दी जल्दी हैंग हो जाती है। कभी कहती है phone number already feed, phone number डालते ही कभी ओटीपी नहीं आ रहा है। जी हाँ, उसका कारण है साइट हैंग हो रही है। उसे ऐसे समय में ऑनलाइन आवेदन करने का प्रयास करें जिस समय जैसे सुबह में जल्दी हो या रात को लेट नाइट हो, जब उस पर वर्कलोड कम हो। अब बात करते हैं हम अपलोड रसीदें जितनी होगी उतना ही पैसा मिलेगा। जी हाँ, अभी बात कर रहे थे हम बच्चे के नाम से बॉन्ड है तो हमें पैसा मिलेगा नहीं मिलेगा। अब बात आती है कि हमारा जो बॉन्ड है pacl में जमा हो गया, हमारा जो बॉन्ड है वह pacl में जमा हो गया। अब हमारे पास मात्र रसीदें बची हैं, वो भी आधी अधूरी हैं। जी हाँ, रसीदें बची हैं वो भी आधी अधूरी है, तो मैं pacl का पैसा लेने के लिए या pacl से कैसे पैसा लूं? तो जो सेबी के कस्टमर केयर अधिकारी ने जवाब दिया हमें, वह जवाब दिया, अपलोड रसीदें जितनी आपके पास हैं कर दीजिए, पैसा उतना ही मिलेगा। अगर आपके पास पूरी रसीदें हैं तो पूरा पैसा मिलेगा। और एक्नॉलेज रसीद मिली है सेबी pacl के कार्यालय से जब आपने बॉन्ड जमा कराया था उसे भी कर दीजिए। तो दोस्तों, यह तो बहुत बुरी बात है कि हमारा बॉन्ड तो जमा हो गया ऑफिस में और अब हमारे पास रसीदें भी आधी अधूरी है, क्योंकि हम तो यह उम्मीद लगाए बैठे थे कि बॉन्ड हमारा जमा हो गया, एक्नॉलेजमेंट रसीद है मात्र, उसी से अब हमारा चेक बन जाएगा। तो यह बहुत ही बेकार बात रही हमें जो जानकारी में आई कि जितनी हमारे पास अब बची कुची रसीदें हैं उन उनको ही अपलोड करना होगा और उतना ही पैसा मिलेगा। फिर भी आप रसीदों को ढूंढने का प्रयास करें और साथ ही जो लोढ़ा समिति है वो क्या कर रही है, विचार विमर्श कर रही है सभी भाइयों का पूरा पैसा कैसे मिले इस बारे में। फिलहाल जितनी रसीदें आपके पास है उनको अपलोड कर दीजिए। दूसरा, आपको आवेदन अभी नहीं होगा अगर आपका बॉन्ड बच्चे के नाम से है, जी हाँ, तो पैसा कैसे मिले, आवेदन अभी यह चालू नहीं हुए हैं बच्चे के नाम वाले, जिसमें बच्चा माइनर है, तो अभी आप इंतज़ार करें, किसी तरह का अपलोडिंग करके अपने पैसे ख़राब ना करें। जी हाँ, और फिर भी आपको यकीन ना हो तो आप सेबी के टोल फ्री नंबर पे कॉल करके पूछ सकते हैं। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें और शेयर ज़रूर करें और इसी के साथ ही devendra saini youtube channel को कर ले सब्सक्राइब, ताकि मिलती रहे आपको लेटेस्ट न्यूज।